So hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. दोस्तों मेरा नाम है Manendra Singh Gola और आप जुड़े हुए हैं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Affiliate Link आज का जो हमारा पार्ट है, जैसा कि आपको पता है कि ONPASSIVE Ecosystem के अंतर्गत हम एक सीरीज़ लेकर के चल रहे हैं ताकि आपको टेक्निकल इन्फॉर्मेशन भी मिलती रहे, अपडेट और इन्फॉर्मेशन के अलावा जो भी हमारी एसआर की तरफ से इन्फॉर्मेशन आती है उसके अलावा, क्योंकि ये टेक्निकल इन्फॉर्मेशन हमारे लिए बेहद ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बिजनेस करने के लिए यही टेक्निकल इन्फॉर्मेशन हम लोगों के बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। जब आप किसी भी कस्टमर को यहाँ पर ज्वाइन करेंगे तो आपको उस कस्टमर को जीरो से सिखाना पड़ेगा, जीरो से सारी चीज़ें उसको बतानी पड़ेंगी। तो आज इस वीडियो के अंदर, इस पार्ट के अंदर आज हम समझने वाले हैं My Affiliate Link. जी हाँ, my affiliate link. My affiliate link के माध्यम से देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें हमें यहाँ पर सीखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। जैसे Affiliate Link क्या होती है, Affiliate Link कैसे जनरेट होती है, Affiliate Link को शेयर किसको करें, इसके अलावा Affiliate Link को शेयर कैसे करें, Affiliate Link को शेयर करने के क्या फ़ायदे होते हैं, Affiliate Link को किस माध्यम से सेंड करें, Affiliate Link कंपनी क्यों बनाती है। तो ऐसे और भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो आपके दिमाग में आ सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इन सारे क्वेश्चंस के अलावा Affiliate Link के अंतर्गत जितने भी क्वेश्चन आते होंगे, इन सारे क्वेश्चंस के अलावा कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में आए, अगर आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइए, उसका मैं आपको आंसर ज़रूर दूंगा। तो एक एक करके समझते हैं इस Affiliate Link की। अगर हमने इन सारी चीज़ों को सीख लिया, समझ लिया, तो आप Affiliate Link के बारे में पूरी जानकारी हासिल बड़े आराम से कर लेंगे। सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लर्न बिफोर अर्न। सबसे पहले समझते हैं Affiliate Link होती क्या है। सबसे पहले चीज़ तो ये है कि Affiliate Link हमारी एक एफिलिएट बनाने के लिए कंपनी हम सब लोगों को एक लिंक प्रोवाइड कराती है। यहाँ पर जो एफिलिएट तरीके से हम किसी भी व्यक्ति को यहाँ पर अटैच कर सकते अटैच कर सकें। एफिलिएट का मतलब यही होता है कि हम उसे अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर शामिल कर सकें उस लिंक के माध्यम से। आपने देखा होगा कि बहुत सारे हमारे स्कूल, कॉलेज और जितने भी हमारे विश्वविद्यालय होते हैं, ये भी एफिलिएट होते हैं किसी ना किसी दूसरे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के साथ। जैसे कि हमारे आसपास जो डिग्री कॉलेज होते हैं तो वो किसी विश्वविद्यालय से यानी कि किसी यूनिवर्सिटी से जो है एफिलिएट होते हैं। जैसे कि मैं अगर आगरा की बात करूँ तो हम आगरा एरिया में रहते हैं, तो यहाँ पे हमारे जितने भी डिग्री कॉलेज हैं वो affiliate to doctor Bhimrao Ambedkar university Agra, तो इस तरीके से वहाँ पे लिखा जाता है। तो आप इसी तरीके से समझ सकते हैं कि जब आप किसी भी नए व्यक्ति को यहाँ पर अपने इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ आप अपने साथ काम करा, आप अपने साथ जो है वो काम करना चाहता है, आप उसके साथ काम करना चाहते हैं, तो आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन में उसको शामिल करना पड़ेगा। तो ये होता है एफिलिएट। उसके बाद Affiliate Link कैसे जनरेट होती है।
सबसे बड़ी बात यह है, जब हम किसी भी नए व्यक्ति को यहाँ पर एज ए यूज़र लेके आते हैं, जब उसका हम एक फ्री में O-Mail आईडी और पासवर्ड उसका रजिस्ट्रेशन कर देते हैं, तो अगर वो हमारे साथ काम करना चाहता है, अगर वो हमारे साथ इनकम कमाना चाहता है, तो इस कंडीशन में उसको Affiliate Link जनरेट कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जब तक उसकी Affiliate Link जनरेट नहीं होगी तब तक वो यहाँ पर बिजनेस नहीं कर पाएगा, ना ही कोई प्रोडक्ट बेच पाएगा, ना ही कोई प्रोडक्ट वो सेल कर पाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होता है, जब हम किसी भी नए व्यक्ति का रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो आपने देखा होगा कि सबसे ऊपर एक ऑप्शन कंपनी हम सब लोगों के लिए देती है और उस पर लिखा होता है we come become an affiliate. जी हाँ, बिकम एन एफिलिएट, इस तरीके से एक लाइन लिखी होती है। उस बिकम एन एफिलिएट पर क्लिक करके हम उस व्यक्ति का एनडीएस सिग्नेचर कंप्लीट कराते हैं और जैसे ही हम एनडीएस सिग्नेचर कंप्लीट कराते हैं तो उस व्यक्ति की एक Affiliate Link वहां पर जनरेट हो जाती है और वह व्यक्ति बिजनेस करने के लिए हमारे साथ स्टार्ट हो जाता है। अब बात करते हैं कि Affiliate Link को शेयर किसको करें। ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। वैसे तो हमारे आसपास बहुत सारे लोग रहते हैं और हर कोई बिजनेस करना चाहता है, हर कोई पैसे भी कमाना चाहता है, लेकिन हम सब लोगों को समझना एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि यहाँ पर हम ये जो लिंक है हम हर किसी को रैंडमली शेयर नहीं कर सकते। आप सोचें कि मैं चौराहे पर खड़ा हो जाऊँ, मैं हर किसी को शेयर कर दूँ, आप नहीं कर सकते। आप सोचें कि मैं किसी भी रिश्तेदार को शेयर कर दूँ, नहीं कर सकते। तो यहाँ पे हम सब लोग ये किसको शेयर करें, सबसे पहले चीज़ तो ये है कि जो डिजिटल मार्केटिंग में बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से एक एक्सपीरियंस रखते हैं या डिजिटल तरीके से काम करते हैं या इंटरनेट पे काम करते हैं और वो डिजिटल तरीके से यहाँ पे इनकम लेना चाहते हैं, तो आप उनको ये लिंक शेयर कर सकते हैं। और ऐसे बहुत सारे हमारे आसपास ऐसे लोग हैं जो कि जिस टाइप के हमारे प्रोडक्ट हैं, जिस टाइप के हमारे ये टूल बन रहे हैं, इसके दूसरे टूल बहुत सारे लोग इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे हमारा O-Connect है तो जूम बहुत सारे लोग इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा हमारा जो ओ डोमेन आने वाला है या फिर इसके अलावा हमारा ओ अकेडमी आने वाला है, इसके अलावा हमारे और भी प्रोडक्ट आने वाले हैं, तो बिल्कुल इसके जैसे और भी जो दूसरे प्रोडक्ट हैं जो लोग वहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसे लोगों को हम अपने प्रोडक्ट के बारे में बता करके उनको अपनी Affiliate Link शेयर कर सकते हैं। इसको कहते हैं हम टारगेटेड पर्सन, इसको कहते हैं हम टारगेटेड कस्टमर। तो आप रैंडमली किसी को भी शेयर ना करें जो हमारी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या हमारे जैसे कोई दूसरे टूल इस्तेमाल करते हैं, उनको ही आप ये प्रोडक्ट शेयर, I mean अपनी Affiliate Link को शेयर करें ताकि वो आसानी से हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जुड़ जाएं। अब सवाल ये आता है कि हम अपनी Affiliate Link को शेयर कैसे करें। जी हाँ, और यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि कैसे। जब हम बात करते हैं तो बात तो सब कर लेते हैं, लेकिन बात कैसे करें इसका सबसे ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। इसलिए हम अपनी Affiliate Link को शेयर कैसे करें जिससे कि सामने वाले व्यक्ति पर इसका प्रभाव पड़े, और हम अगर हम सही तरीके से इसको शेयर करते हैं तो 100% इसका प्रभाव ज़रूर पड़ता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, मैं आपको एक फॉर्मेट भी बताऊंगा, उस फॉर्मेट को आपको हमेशा इस्तेमाल करना है जब भी आप किसी भी व्यक्ति को अपनी Affiliate Link को शेयर कर रहे हो। सबसे पहले आप अपने प्रोफाइल के अंदर जाएं और प्रोफाइल के अंदर जा कर के आपकी Affiliate Link आपको वहां पे आसानी से मिल जाती है और वहां पे जो आपकी Affiliate Link होती है आप उसे कॉपी कर लें। एक तो यहाँ मिलती है आपकी Affiliate Link, इसके अलावा जो हमारा डैशबोर्ड होता है उसके ऊपर भी आपकी Affiliate Link होती है और वहाँ पे एक कॉपी का बटन होता है, वहाँ से भी आप कॉपी कर सकते हैं। इसके अलावा एक हमारा माई लिंक जो एक ऑप्शन होता है, जो कि मैंने आपको बताया था पार्ट वाइज में जो आपको बताता आ रहा हूं, तो उसमें भी हमारी लिंक होती है Affiliate Link, और वहां पे हमारा क्यूआर कोड भी होता है। जी हाँ, और अगर आप माई लिंक सेक्शन के अंदर जाते हैं, वहां पे आपकी जो Affiliate Link है तो वहां पे आपको लॉन्ग और शॉर्ट दोनों ही लिंक आपको वहां पे मिल जाती हैं और वहां पे आपको क्यूआर कोड भी मिल जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले चीज़ तो ये है कि आप अपनी उस शॉर्ट लिंक को या लॉन्ग वाले लिंक को आप कॉपी कर लें, लेकिन शॉर्ट वाली लिंक आपके लिए सबसे ज़्यादा बेटर रहेगी अगर आपने ओ ट्रिम से उसको शॉर्ट कर लिया है, क्योंकि ओ ट्रिम के डैशबोर्ड में आपको पूरा का पूरा जो ब्यौरा होगा, पूरा का पूरा जो एक एक्सप्लेनेशन होगी, पूरी की पूरी जो डिटेल्स होगी वो आपको मिलती रहेगी। तो पहली चीज़ आपको अपनी लिंक को अपने माई लिंक सेक्शन के अंदर जाकर के कॉपी करना है। शॉर्ट वाली करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, हमारे माई लिंक सेक्शन के अंदर OnPassive link and promotional video link जो होती हैं इसको कभी भी शेयर करना नहीं भूलना। जी हाँ, प्रमोशनल वीडियो लिंक अपनी Affiliate Link के साथ साथ आप नीचे एक छोटा सा एक फॉर्मेट बनाइए और उसमें आप एक हेडिंग लिख दीजिए, these are the promotional video link, जिससे कि वो व्यक्ति उस लिंक पर क्लिक करेगा तो पार्टिकुलर किसी भी प्रोडक्ट के रिगार्डिंग वह वीडियो चलेगी और वहाँ से उसको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और जो आप अपनी Affiliate Link जो आप उसको शेयर करेंगे तो उसको एक जनरल भाषा में ज्वाइनिंग लिंक या फिर ज्वाइन और टू ज्वाइन फ्री, इस तरीके से आप कुछ भी लिख सकते हैं जिससे कि उसको पता चल जाए कि हाँ इस लिंक पे क्लिक करके हमें ज्वाइन होना है। तो यहाँ पे ONPASSIVE की लिंक और वीडियो प्रमोशनल लिंक आपको इसको ज़रूर शेयर करना है। ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है हमें अपनी Affiliate Link को शेयर करने के साथ साथ अगर आप इसको शेयर करते हैं तो इसका इफेक्ट बहुत ही अच्छा पड़ने वाला है। तो बस आपको कॉपी करना है और जस्ट आपको पेस्ट कर देना है। अब बात करते हैं हम Affiliate Link को शेयर करने के क्या फ़ायदे हैं। भाई इसका तो सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि आप अपनी मेहनत कर रहे हैं और आप अपने बहुत सारे कस्टमर यहाँ से क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि ये बिज़नेस कस्टमर क्रिएट करने का है, कस्टमर बनाने का है। क्योंकि कोई भी बिजनेस हो, जब तक आपके इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, आपकी कंपनी के अंदर या आपके बिजनेस के अंदर जब तक कस्टमर नहीं आएंगे तब तक आपका बिजनेस चलेगा कैसे। अब यहाँ पे हम अपने तरीके से Affiliate Link को शेयर कर सकते हैं, अपने तरीके से, ये भी हमें फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा कंपनी भी हमारे जो Affiliate Link है उसको भी शेयर करेगी, तो वहाँ से भी हमें फ़ायदा मिलने वाला है। तो इन टोटल अगर ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर कस्टमर ही कस्टमर हम सब लोगों को मिलने वाले हैं। ये एक सबसे बड़ा फ़ायदा है। दूसरा फ़ायदा ये है कि आप वर्ल्ड वाइड घर पे बैठ करके आप पूरे दुनिया से किसी भी व्यक्ति को कस्टमर बना सकते हैं इस लिंक के माध्यम से। ये एक सबसे बड़ा फ़ायदा है। अब बात करते हैं कि Affiliate Link को किस माध्यम से सेंड करें, किस माध्यम से, कौन सा मीडियम अपनाएं हम। तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो आपका जो एक नॉर्मल और जो बहुत ही प्रचलित है, बहुत ही नॉर्मल है, सभी लोग इस्तेमाल करते हैं, व्हाट्सअप। आप व्हाट्सअप का इस्तेमाल करें। दूसरा, आप फेसबुक पर जब भी कोई भी पोस्ट बनाते हैं बढ़िया सी, तो उसके नीचे आप उसकी डिटेल लिखें और उसके नीचे अपनी पूरी की पूरी जो डिटेल्स वगैरह है वो सब कुछ डाल दें, तो उससे भी आप शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा आपका यूट्यूब जो चैनल है उसमें भी आप डालते, डाल सकते हैं डिस्क्रिप्शन में। अगर आपका यूट्यूब चैनल नहीं है तो आप किसी भी यूट्यूब चैनल की वीडियो में जो डिस-, जो कमेंट सेक्शन होता है उसमें डाल सकते हैं। इसके अलावा आप किसी को डायरेक्ट मेल कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारे हमारे सोशल मीडिया पर हमारे बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिसके माध्यम से आप शेयर कर सकते हैं। नो प्रॉब्लम, इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि कोई पाबंदी लगी हो। इसके बाद Affiliate Link क्यों बनाती है कंपनी, ये एक सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि बहुत सारे लोगों ने ये क्वेश्चन मुझसे भी पूछा था कि सर कंपनी आखिर बनाती क्यों है। एक जनरल सा क्वेश्चन है लेकिन इसको सेटिस्फाई करना ज़रूरी है। Affiliate Link को बनाने का एक सबसे मेन रीज़न है ये है कि जब तक हम या कंपनी हम लोगों को कोई भी एक ऐसी लिंक बना करके नहीं देगी जिससे कि हम किसी व्यक्ति को अपने इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जोड़ सकें, तब तक ये बिजनेस आगे नहीं बढ़ सकता। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एक सिंपल शब्दों में अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल देकर समझाऊं तो आप समझ जाएंगे। जैसे कि अगर आपकी शादी होने वाली है तो बिना लिंक के किसी की भी शादी नहीं होती है। सब एक दूसरे को बताते हैं कि हाँ हमारी नज़र में कोई लड़का है या कोई लड़की है, तो कोई ना कोई एक लिंक होता है।
कहीं तक पहुंचने का। अगर आपको जॉब भी करनी होती है तब भी कोई ना कोई एक लिंक वहाँ पे काम आता है कि हाँ किसी के माध्यम से आपकी जॉब लगी हुई है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जहाँ पर लिंक वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर जब हम डिजिटल बिजनेस की बात करते हैं तो यहाँ पर बिना Affiliate Link के या बिना किसी ज्वाइनिंग लिंक के हम किसी भी बिजनेस को हम आगे नहीं बढ़ा सकते। इसलिए कंपनी कोई भी हो वहाँ पे एक ज्वाइनिंग लिंक ज़रूर होती है। सो आई होप आपको Affiliate Link के बारे में पूरी की पूरी जो इन्फॉर्मेशन मैंने दी आपको पूरी की पूरी जानकारी मिल गई होगी। और ये जब अब तक की जितनी भी मैंने ONPASSIVE सीरीज़ की वीडियो बनाई है उन सभी में ये सबसे ज़्यादा लंबी वीडियो हो चुकी है, क्योंकि इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन ज़्यादा थी जो कि आप लोगों को समझना बेहद ज़्यादा ज़रूरी था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।